देखिए आज का हमारा टॉपिक जो है वो है census, ठीक है। तो census के ऊपर आज हम कंप्लीट देखने जा रहे हैं, इसको आपने मिस भी नहीं करना है और स्किप भी नहीं करना है। अगर आपने census के बारे में कंप्लीट जानना है, अगर आपने census के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन जो है, नॉलेज जो है वो गेन करनी है, तो इस वीडियो को आपने कंप्लीट देखना है, ठीक है। चलिए सबसे पहले हम चलते हैं यहाँ पर सबसे पहले पॉइंट पर। देखिए जो लास्ट census जो रिलीज़ हुआ था वो 31 मार्च 2011 को रिलीज़ हुआ है, ठीक है। एक्चुअली देखिए यहाँ पर इसको रिलीज़ किसने किया था? होम सेक्रेटरी और आरजीसीआई, मतलब registrar general and census commission of India, जिनका नाम है एम चंद्रमौली, उन्होंने क्या किया था, इसको रिलीज़ किया था, ठीक है ना। ये होम सेक्रेटरी और आरजीसीआई ये एक ही बंदा है, कौन? ये एम चंद्रमौली, ठीक है ना। हाँ, और ये किसके अंडर आता है ये सारा, मतलब जो होम सेक्रेटरी इसमें जो census है ये जो कंडक्ट करवा रही है यहाँ पर करता है कौन? होम सेक्रेटरी और आरजीसीआई, ये किस मिनिस्ट्री के अंडर है? ये मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंडर है, ठीक है ना। और ये किस एक्ट के थ्रू ये कनेक्ट किया जाता है census? 1948 एक्ट के थ्रू किया जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए यहाँ पर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, यहाँ पर दूसरे भी फादर ऑफ census किसको कहते हैं? हेनरी वाल्टर। हेनरी वाल्टर जो हैं वो फादर ऑफ census हैं, इनको कहा जाता है, ठीक है। ये पॉइंट आपने रिमेंबर करना है इसको, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट जो 2011 का, देखिए अभी जैसा कि 2021 का जो census था वो होने वाला था, लेकिन नहीं हो पाया कोविड की वजह से, ठीक है ना। हाँ, तो अभी जो हमारे पास जो census के रिलेटेड जो पूछा जाएगा अभी आपके हमारे पास जो क्वेश्चंस वगैरह में, एग्जाम्स वगैरह में, तो वो 2011 के census बेस पर ही होगा सारा, ठीक है ना। उसी पर बेस जो डेटा होगा उसी पर आपको क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, ठीक है। तो जो 2011 का जो census था वो फिफ्टींथ नंबर का census था, ठीक है, इंडिया में। और अभी जो होने वाला था इसमें 2021 में वो सिक्सटीन्थ नंबर का था, लेकिन अभी हुआ नहीं है, ठीक है। अब देखिए फर्स्ट census, फर्स्ट census जो हुआ था वो कब हुआ था? 1872 में, 1872 में हुआ था पहला census, ठीक है। किसके टाइम में, किसके दौर में? लॉर्ड मायो, ठीक है ना। अब इसको रिमेंबर करना है आपने, अब मैं आपको बताऊंगा कैसे करना है। दूसरा है फर्स्ट कंप्लीट census, ये कंप्लीट नहीं था, ये कंप्लीट census था, ठीक है, 10 साल का, ठीक है ना। तो ये कौन सा हुआ था? 1881 में, ठीक है ना। और इसको करवाया था किसने, मतलब किसके टाइम में हुआ था ये? लॉर्ड रिपन के। देखिए पहला आपको इन दोनों में कंफ्यूज नहीं होना है। देखिए यहाँ मायो है मतलब माँ, ऐसे आप याद कर सकते हैं, ठीक है ना, मैंने ऐसे याद रखा था, ठीक है। तो क्या है, लॉर्ड मायो, मतलब पहले माँ आएगी फिर दूसरा बंदा आएगा, ठीक है ना। तो एट फर्स्ट census जो हुआ था 1872 में हुआ था, ठीक है, लॉर्ड मायो के टाइम में, ठीक है। और इसमें जो फर्स्ट कंप्लीट census हुआ था वो 1881 में हुआ था लॉर्ड रिपन के टाइम में, ठीक है। I hope आपको ये पॉइंट्स रिमेंबर हो चुके होंगे, ठीक है ना, समझ भी आ गए होंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए यहाँ पर अब जो मोटो है इस 2011 census का वो क्या है? ओवर census और फ्यूचर, ये भी पूछते हैं कहीं पर, ठीक है ना। jkssb में आपको कहीं से भी कुछ भी पूछ सकते हैं वो, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट, ट्रांसजेंडर जो है उनको भी इंक्लूड किया गया था इस 2011 के census में, ठीक है ना।
अब 2011 जो census था वो सेवन्थ था आफ्टर इंडिपेंडेंस, ठीक है ना। ओवरऑल अगर हम बात करेंगे तो फिफ्टींथ अभी आपने देखा है तो सिक्सटीन वाला था, लेकिन 2011 वाला जो था हमारे पास ये सेवन्थ था आफ्टर इंडिपेंडेंस, आज़ादी के बाद का, ठीक है। अब इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हमें क्या करना है यहाँ पर, ये, ये तो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो अभी हम डिस्कस करने जा रहे हैं अब, ठीक है ना। देखिए यहाँ पर, यहाँ पर देखिए इंपॉर्टेंट पॉइंट्स में हाईएस्ट पॉपुलेशन, हाईएस्ट पॉपुलेशन अगर देखें स्टेट में तो वो सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन किसकी है, उत्तर प्रदेश की है, ठीक है ना। यूटी में देखें तो किसकी है, दिल्ली की है। और डिस्ट्रिक्ट है जो सबसे ज़्यादा पॉपुलेटेड है वो कौन सा है, थाने, महाराष्ट्र का डिस्ट्रिक्ट है, ठीक है ना। तो देखिए सबसे पहले आपने पॉपुलेशन वाला याद रखना है, ठीक है। सबसे हाईएस्ट पॉपुलेशन कहाँ कहाँ पर है, उत्तर प्रदेश, दिल्ली और थाने, स्टेट, यूटी और डिस्ट्रिक्ट, ठीक है। उसी तरह से लीस्ट पॉपुलेशन में सिक्किम पहले नंबर पर आता है, ठीक है ना, मतलब कम, सबसे कम जो पॉपुलेशन वो कहाँ पर, सिक्किम में, स्टेट के हिसाब से। अगर यूटी की बात करें तो वो कौन सी है, लक्षद्वीप। देखिए एल से लीस्ट और एल से लक्षद्वीप, ठीक है ना। तो लीस्ट पॉपुलेशन कहाँ पर है, लक्षद्वीप में, यूटी में, यूटी वही है, ठीक है। और ये है अगर डिस्ट्रिक्ट की बात करें तो वो है दिहांग वैली, दिहांग वैली जो है वो अरुणाचल प्रदेश की है, ठीक है ना, अरुणाचल प्रदेश, ठीक है। अब देखिए पिछली बार एक यहाँ से क्वेश्चन बना था जो वी एल डब्ल्यू में पूछा था कि एक्चुअली उन्होंने स्टेट्स के बारे में बताया था कि पॉपुलेशन के हिसाब से, ठीक है ना। तो देखिए जैसे यूपी पहले नंबर पर है, ठीक है ना, तो महाराष्ट्र जो है वो दूसरे नंबर पर है पॉपुलेशन में, ठीक है ना। बिहार जो है वो तीसरे नंबर पर है, ठीक है ना, और वेस्ट बंगाल जो है वो चौथे नंबर पर है, ठीक है ना। इस तरह से उन्होंने दी थी सीक्वेंस एक बना के हमें बतानी थी, ठीक है ना, इस तरह से, ठीक है। तो ये भी आपने याद रखना है, इसमें पॉपुलेशन में यूपी पहले नंबर पर है, महाराष्ट्र दूसरे नंबर पर है, इसमें बिहार तीसरे नंबर पर है और वेस्ट बंगाल फोर्थ नंबर पर है, ठीक है ना। I hope आपको ये हाईएस्ट पॉपुलेशन के बारे में सब कुछ पता चल गया होगा, ठीक है। ये फैक्ट से ये रिमेंबर करना है, ठीक है। हाईएस्ट पॉपुलेशन यूपी स्टेट में, ठीक है, यूपी, दिल्ली और थाने, ऐसे याद रखना, यूपी, दिल्ली और थाने पॉपुलेशन हाईएस्ट, ठीक है। उसी, उसी तरह से लीस्ट सिक्किम, लक्षद्वीप, दिहांग वैली, सिक्किम, लक्षद्वीप, दिहांग वैली, ठीक है। तो ये हो गया आपके पास कौन सा लिस्ट, ठीक है। ये होगी सबसे पहली पॉपुलेशन वाली, ठीक है ना। अब दूसरा अगर आप देखेंगे तो पॉपुलेशन डेंसिटी है, ठीक है ना, पॉपुलेशन डेंसिटी। तो पॉपुलेशन डेंसिटी में हमारे पास देखेंगे तो बिहार जो है, बिहार डेंसिटी का इसमें देखेंगे तो ग्यारह सौ छः, एक हज़ार एक सौ छः परसेंट पर स्क्वायर किलोमीटर पर हैं, ठीक है ना। इसमें मतलब डेंसिटी का मतलब ये हुआ कि एक स्क्वायर किलोमीटर पर कितने लोग जो हो रह रहे हैं, तो वो कहाँ, इसमें बिहार में अगर, वो तो सभी जगह है लेकिन बिहार में सबसे ज़्यादा है, एक स्क्वायर किलोमीटर पर कितने हो रहे हैं, ग्यारह सौ छः परसेंट रह रहे हैं, ठीक है। और ये स्टेट में था। और यूटी में बात करें तो दिल्ली जो है वो है डेंसिटी में हाईएस्ट, ठीक है ना। उसी तरह से डेंसिटी लीस्ट की अगर बात करें तो अरुणाचल प्रदेश सबसे कम डेंसिटी है और अंडमान निकोबार यहाँ पर भी डेंसिटी जो है वो सबसे कम है। स्टेट यूटी, स्टेट यूटी, ठीक है। स्टेट में हाईएस्ट डेंसिटी किसकी है, बिहार की है, और यूटी में किसकी है, दिल्ली की है। उसी तरह से लीस्ट डेंसिटी अरुणाचल प्रदेश की है स्टेट में, और यूटी में किसकी है, अंडमान एंड निकोबार की है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए, हाँ यहाँ पर है क्या, हाईएस्ट सेक्स रेशियो। अब देखिए सबसे पहले था हमारे पास पॉपुलेशन, ठीक है, फिर पॉपुलेशन डेंसिटी, अब है सेक्स रेशियो। सेक्स रेशियो जो सबसे हाईएस्ट है वो किसका है, केरला का है, ठीक है ना, दस सौ चौरासी, ठीक है। इसमें दूसरा है आपके पास कौन सा, एक्चुअली यहाँ पर एक चीज़ आप देख लें, यहाँ पर कई बार ये भी पूछ लेता है कि सेक्स रेशियो होता क्या है, सेक्स रेशियो होता क्या है। तो सेक्स रेशियो होता है number of females upon thousand males, ठीक है। ये आपने ध्यान रखना है कि सेक्स रेशियो होता क्या है, number of females upon thousand males, ठीक है ना। तो केरला में क्या है, मतलब दस सौ चौरासी जो परसेंट से इसमें आपके पास क्या है, इसमें जो हाईएस्ट सेक्स रेशियो वहाँ पर है एक हज़ार पर दस सौ चौरासी वुमेन है, ठीक है ना। उसी तरह से पुडुचेरी में आप देखें तो दस, एक हज़ार सैंतीस ही है, ठीक है ना। उसी तरह से माहे, माहे भी पुडुचेरी का है, ठीक है ना। देखिए पुडुचेरी जो यूटी है इसमें, ठीक है ना, इसमें अगर पुडुचेरी में देखेंगे तो केरला, केरला में कुछ हिस्सा, मतलब पुडुचेरी का कुछ, इसमें पुडुचेरी का एक माहे डिस्ट्रिक्ट है वो केरला में पड़ता है, ठीक है। तो यहीं से आप गेस लगा सकते हैं। देखिए माहे जो है ये पुडुचेरी में है, इसमें पुडुचेरी का है, लेकिन ये पड़ता कहाँ पर है, केरला में पड़ता है ये, ठीक है ना। तो देखिए केरला के सेक्स रेशियो सबसे हाईएस्ट है, उसी तरह से फिर पुडुचेरी का भी और उसी में फिर माहे का भी, ये आपको यहीं से याद रखना है, ठीक है ना। सेक्स रेशियो सबसे हाईएस्ट किसका है, केरला का स्टेट में, यूटी में पुडुचेरी और फिर डिस्ट्रिक्ट में माहे है, ठीक है। उसी तरह से लीस्ट अगर आप देखेंगे तो लीस्ट जो है, लीस्ट सेक्स रेशियो जो है वो कहाँ किसका है, हरियाणा का है, हरियाणा का लीस्ट सेक्स रेशियो है, ठीक है। उसी तरह से यूटी में दमन एंड दीव का, और फिर जो डिस्ट्रिक्ट में देखेंगे तो वो कौन सा है, दमन है, ठीक है। I hope आपको ये इसमें हाईएस्ट सेक्स रेशियो और लीस्ट सेक्स रेशियो के बारे में भी यहाँ से कंप्लीट मालूम पड़ गया होगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर जो है हमारे पास नेक्स्ट ये एक पॉइंट आपने रिमेंबर करना कि 2011 का जो census हुआ था ना, जो कंडक्ट करवाया गया था, जो हुआ था कंप्लीट, उसमें 16 लैंग्वेजेस का यूज़ किया गया था, 16 लैंग्वेजेस थी, ठीक है ना। अभी अगर बात करें तो हमारे पास मतलब 22 में से 16 लैंग्वेजेस जो थी यहाँ पर वो यूज़ हुई थी, ठीक है ना। 16 लैंग्वेजेस में ये census को कंडक्ट करवाया गया था, ठीक है। चलिए अब हम इसको थोड़ा क्या करते हैं, जूमिंग इसकी कम करते हैं, ठीक है। हाँ चलिए ऊपर वाला पेज हमारा हो गया। चलिए नेक्स्ट देखिए, अब नेक्स्ट अब है हमारे पास ये लिटरेसी, ठीक है ना। लिटरेसी में हम देखते हैं यहाँ पर, हाँ देखिए लिटरेसी, लिटरेसी में आपको पता है केरला जो सबसे हाईएस्ट रहती है हर बार, ठीक है ना। उसी तरह से लिटरेसी में जैसे केरला हाईएस्ट है स्टेट में, और यूटी में कौन है, लक्षद्वीप है, ठीक है। और उसी तरह से डिस्ट्रिक्ट में कौन है, सरचिप, सरचिप जो है वो मिजोरम में है, ठीक है ना, ये वहाँ का डिस्ट्रिक्ट है और ये लिटरेसी में सबसे हाईएस्ट है, ठीक है ना। उसी तरह से लीस्ट लिटरेसी में क्या है, लीस्ट लिटरेसी अगर बात करें तो वो बिहार है, ठीक है ना, बिहार जो है वो लीस्ट लिटरेट है। उसी तरह से यूटी की अगर बात करें तो वो दादर एंड नागर हवेली है, और उसी तरह से अगर डिस्ट्रिक्ट की बात करें तो वो अलीराजपुर है, ठीक है ना। I hope आपको ये तीनों चीज़ें, मतलब सबसे पहले था पॉपुलेशन, ठीक है ना, फिर पॉपुलेशन डेंसिटी, ठीक है। फिर था आपके पास क्या, सेक्स रेशियो, और ये था आपके पास लिटरेसी, ठीक है। ये चार जो आपने आ, मतलब इन चार फैक्ट्स को आपने क्या करना है, बड़े अच्छे से ध्यान से ये रिमेंबर करना है, ठीक है ना। बाकी आपको मैंने ऊपर से बता भी दिया ये, ठीक है। चलिए, और जो 2011 का census हुआ था उसमें कितनी लैंग्वेजेस का, इसमें लैंग्वेजेस पर हुआ था, वो 16 लैंग्वेजेस पर, ठीक है। अब जो 2000 इसमें 21 में होने वाला था, ठीक है ना, या बाद में होगा, उसमें 18 लैंग्वेजेस पर ये census होगा, ठीक है ना। अभी आने वाला जो अभी हुआ नहीं है, ठीक है ना। हाँ, अब देखिए नेक्स्ट, ये भी आपने याद रखना कि हाईएस्ट पॉपुलेशन ग्रोथ रेट जो है वो किस स्टेट की है, वो मेघालय की है, रिमेंबर करना इसको। और लीस्ट जो कम पॉपुलेशन ग्रोथ रेट है वो कौन सी स्टेट है, किस किसकी है, नागालैंड की। हाईएस्ट पॉपुलेशन ग्रोथ रेट किसकी है, मेघालय की है, और लीस्ट किसकी है, नागालैंड की है, ठीक है। उसी तरह से हाईएस्ट सेक्स रेशियो चाइल्ड की अगर बात करें तो वो मिजोरम है, ठीक। और उसी तरह से लीस्ट सेक्स रेशियो में अगर बात करें चाइल्ड की तो वो हरियाणा है, ठीक है। चलिए, हरियाणा दोनों जगह पर क्या सेक्स रेशियो में दोनों जगह पर कम आ रहा है, चाइल्ड में भी और दूसरे में भी, ठीक है, ओवरऑल भी, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, हाईएस्ट अर्बन पॉपुलेशन कहाँ की है, महाराष्ट्र की है और तमिलनाडु की, अगर स्टेट की बात करें, ठीक है ना। उसी तरह से अगर ओवरऑल हम पूरी इंडिया की बात करें तो वो जो हाईएस्ट अर्बन पॉपुलेशन है वो दिल्ली की है, ठीक है। चलिए फैक्ट्स आपको अब आपको ये भी याद रखना है, जो डिकेडल ग्रोथ रेट मतलब 10 साल की, अगर डिकेडल मतलब डिकेड मतलब 10 साल है ना, तो उसमें डिकेडल ग्रोथ रेट जो है इंडिया वो कितनी है, इंडिया की वो कितनी है, 17.4% है। याद रखना, ये सब फैक्ट्स आपको याद रखना है, कोई भी चीज़ नहीं छोड़नी है यहाँ से, ठीक है ना, इसमें से कुछ भी नहीं छोड़ना आपको, ठीक है। उसके बाद डेंसिटी ऑफ पॉपुलेशन वो क्या है, 382 percent per square kilometre. Density of population जो हमारी इंडिया की है वो कितनी है, तीन सौ three hundred eighty two percent per square kilometre, ठीक है। अब देखिए सेक्स रेशियो 2011 मतलब 2011 का जो सेक्स रेशियो है वो कितना 943 है। देखिए कुछ जगह पर 940 भी हो सकता है, लेकिन 940 जो है वो नहीं है, ठीक है ना। 943 जो है वो सेक्स रेशियो है 2011 में, ठीक है। उसके साथ चाइल्ड सेक्स रेशियो जो है वो कितना है, 914 है, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट लिटरेसी रेट कितना है, 74.04%, ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है, ठीक है, लिटरेसी रेट। और ये देखिए ये हमारा इंडिया का है, लेकिन पिछली बार जे एंड के का भी पूछा था, ठीक है ना, जम्मू कश्मीर का, तो हमारे पास कितना सिक्सटी एट पॉइंट मतलब sixty eight point seven five percent इस करके इतने करीब है, ठीक है ना। हाँ 68 के मतलब 68 और 69 के बीच में ये, ठीक है ना, इतने परसेंट जो है लिटरेसी रेट है जम्मू कश्मीर की, ठीक है, जे एंड के की, ये भी आपको याद रखना है क्योंकि ये क्वेश्चन पिछली बार पूछ चुके हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट मेल की अगर बात करें तो 82% इसमें और फीमेल कितनी 65%, ठीक है। अब देखिए next urban population, urban population में बात करें तो हमारे पास जो है ये 31.3% हमारे पास अर्बन पॉपुलेशन है, ठीक है। और रूरल पॉपुलेशन की बात करें तो हमारे पास वो कितनी 68.7%, ठीक है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं हम यहाँ पर नीचे। अब है हमारे पास क्या, demography. देखिए demography की बात करें तो यहाँ पर आप देखेंगे कि जॉन ग्रांट, देखिए ये याद रखना है आपको, फैक्ट्स एक भी चीज़ नहीं छोड़नी है आपने यहाँ से। John Graunt father of demography, demography का फादर किसको कहते हैं? जॉन ग्रांट को कहते हैं। और कार्ल मैक्स, कार्ल मैक्स को फादर ऑफ डेमोग्राफिक स्टडीज़ कहते हैं, ठीक है। डेमोग्राफिक स्टडीज़ का फादर कौन है? कार्ल मैक्स। और फादर ऑफ demography कौन है? जॉन, जॉन ग्रांट, ठीक है ना। demography का भी अगर आप देखेंगे, एक्चुअली demography बताती है कि आपके पास जो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पॉपुलेशन है वो बताती है उसके बारे में, ठीक है ना। और पॉपुलेशन के बारे में आपको फिर census पर भी तो आना ही आना है, ठीक है। जैसे इसमें Patwari का है, ठीक है ना, Patwari का है एग्जाम आपका, ठीक है ना, तो उसमें ये इस पर बेस्ड तो क्वेश्चन आना ही आना है, ठीक है ना। तो खासकर उन्होंने सिर्फ demography दी है, लेकिन demography और census आपको दोनों करने हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है इंडिया कंप्राइजेस कितना, 2.4% ऑफ वर्ल्ड लैंड है। ये पूरी दुनिया की बात करें उसमें से 2.4% जो है वो इंडिया ने कंप्राइज किया होगा, ठीक है ना, इतना हिस्सा हमारे पास है, इंडिया के पास है। और उसके बाद वर्ल्ड पॉपुलेशन की बात करें तो पूरी पॉपुलेशन में से 17.5% इंडिया में, ठीक है। हाँ चलिए नेक्स्ट हम बात करते हैं, ये इंपॉर्टेंट है पीरियड्स, ठीक है ना। अब यहीं पर आपका ये खत्म हो जाना है यहाँ पर, ठीक है ना, ये आपके फैक्ट्स यहीं पर, मतलब आपका यूनिट यहीं पे खत्म हो गया, ठीक है। बट आगे भी कुछ है जो आपको समझना, आपका मन करे तो समझना, नहीं तो आप छोड़ भी सकते हैं, ठीक है। देखिए 1901 से लेकर 1921 तक जो पीरियड रहा है उसको स्टैग्नेंट पॉपुलेशन के नाम से, इसमें मतलब स्टैग्नेंट पॉपुलेशन कहते हैं उस पीरियड को, ठीक है ना, स्टैग्नेंट पॉपुलेशन रही है उसमें, ठीक है, उस पीरियड में, ठीक। अब 1921 से लेकर 1951 में क्या हुआ, स्टेडी ग्रोथ पॉपुलेशन हुई है आहिस्ता आहिस्ता, ठीक है ना। 1951 से लेकर 1981 तक रैपिड हाई ग्रोथ इसमें पॉपुल इसमें मतलब जो पॉपुलेशन की ग्रोथ है वो हाई हुई है, किसमें, 1951 से लेकर 1981 में, ठीक है। उसी तरह से 1981 से लेकर 2011 तक जो ग्रोथ रेट रही है वो क्या रही है, स्लो रही है। एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है यहाँ से, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, ये भी याद रखना कि 1921 जो है ना, उसको ईयर ऑफ ग्रेट डिवाइड भी कहते हैं, 1921 को ईयर ऑफ ग्रेट डिवाइड भी कहते हैं। और 1911 से लेकर 1921 तक क्या जो ग्रोथ रेट रही थी वो नेगेटिव रही थी। ये आपको बहुत इंपॉर्टेंट है ये पॉइंट्स, ठीक है, ये याद रखना, ठीक है। 1921 को ईयर ऑफ ग्रेट डिवाइड भी कहते हैं और नेगेटिव ग्रोथ रेट जो रही है 1911 से लेकर 1921 तक रही है, ठीक है। ये चार पीरियड्स आपको याद होना चाहिए, 1901 से 1921 तक, 1921 से लेकर उन्नीस सौ इक्यावन तक, फिर 1951 से 1981 तक, 1981 से 2011 तक, ठीक है। ये सारे पॉइंट्स आपको रिमेंबर करने हैं। ये दो चीज़ें भी आपने याद रखनी है अब कि नाइन फेब, नौ फरवरी को क्या होता है, नेशनल census डे होता है, ठीक है ना, नेशनल census डे। देखिए census का भी आपने पढ़ा है तो उसके पर जो census डे है, ठीक है ना, वो आपको पता होना चाहिए। जैसे अभी आप देखें कॉन्स्टिट्यूशन डे, अभी उन्होंने पूछा कॉन्स्टिट्यूशन डे, ठीक है ना, तो बहुत सारे उन्होंने क्या किया, 26 जनवरी को लगाया, और फिर जो समझदार थे उन्होंने क्या लगाया, ट्वेंटी सिक्स नवंबर, है ना, और ट्वेंटी सिक्स नवंबर ही उसका आंसर था, ठीक है ना। चलिए उसी तरह से आपको ये याद रखना है कि 9 फरवरी में क्या होता है, नेशनल census डे होता है, और पॉपुलेशन डे कौन से दिन होता है, 11 जुलाई को, ठीक है ना। यही थी हमारी आ, मतलब इस census और demography को लेकर वीडियो, ठीक है ना। अब ये वीडियो को कैसी लगी है आपने कमेंट में जरूर बताना। देखिए यहाँ पर ये चीज़ खत्म हो गई है, लेकिन अब जो jkssb है वो यहाँ से भी क्वेश्चन पूछ लेती है। पूछने का मतलब ये हुआ, अब आपको census का मतलब पता होना चाहिए कि census होता क्या है, ठीक है ना। देखिए census क्या होता है, एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड, हाँ, census क्या होता है? census होता है एक प्रोसेस होता है, किसका? कलेक्ट करने का, कंपाइल करने का, एनालाइज करने का, पब्लिश करने का, डेमोग्राफिक, इकोनॉमिक और सोशल डाटा, ठीक है, अबाउट ए स्पेसिफिक पॉपुलेशन। देखिए ये चीज़ छोड़नी नहीं है आपने, अभी मैं आपको पूरा बताऊंगा यहाँ पर, ये पूरा देखना फिर आपको पता चलेगा, ठीक है। ये इसमें प्रोवाइड करता है डिटेल पिक्चर पॉपुलेशन की और उसकी करैक्टरिस्टिक्स की, जैसे उनकी एज क्या हो, एज हो गई, जेंडर हो गया, एजुकेशन हो गई, एम्प्लॉयमेंट हो गई, इनकम हो गई, हाउसिंग और मोर, मतलब बहुत हर चीज़ जो है इसमें इंक्लूड की जाती है, किसमें? census में मालूम करने के लिए। देखिए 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 अभी आपने जाना नहीं है, जाना नहीं है, बस एक मिनट का और काम बचा आपका, ठीक है। census जो है ये क्या काउंट ऑफ पीपल नहीं करता किसी एरिया में इसमें, ठीक है ना, बट के मतलब सिर्फ ऐसा नहीं है कि सिर्फ लोगों को ये हमारे पॉपुलेशन के बारे में बताता है, ऐसा नहीं है। ये बहुत सारी इन्फॉर्मेशन हमें देता है इसमें, जैसे कि इसमें अगर आप यहाँ देखेंगे जो शेयर है रूरल और अर्बन पॉपुलेशन का, उनकी ऑक्यूपेशन क्या है, फार्म और नॉन फार्म में, ठीक है, मैन और मार्जिनल वर्क उनका, माइग्रेशन रहेगी, longevity and its longevity, mother tongue क्या है उनकी, मतलब मदर टंग से जुड़ी हुआ, उसके बाद लैंग्वेजेस कौन सी स्पोकन है, बोली जाती हैं, क्वालिटी ऑफ हाउस होल्ड है, इसमें एसेट्स हो गए, ये सब कुछ जो है ना census में इंक्लूड होता है। census में ये सारी चीज़ें इंक्लूड होती हैं, ठीक है ना। और jkssb ने पिछली बार I think ऐसा पूछा भी था कि census में कौन सी चीज़ इंक्लूड नहीं होती है, ठीक है, इसलिए आपने ये याद रखना है। हाँ, अब देखिए यहाँ पर ये लास्ट है हमारे पास, ठीक है ना, इससे आगे नहीं है, ठीक है। census जो है वो दो फेसेस में कंडक्ट कराया जाता है, ठीक है, एक फर्स्ट फेस, एक है सेकंड फेस, ठीक है। चलिए फर्स्ट फेस में क्या होता है, फर्स्ट फेस में हाउसिंग census होता है, ठीक है ना, जहाँ पर डाटा जो है वो हाउसिंग कंडीशंस के ऊपर क्या होता है इसमें तैयार किया जाता है, ठीक है ना। हाउस होल्ड एम्यूनिटीज़ और assets possessed by households are collected, मतलब हाउस होल्ड और उनके साथ जो एसेट्स जुड़ी हुई हैं वो सारा जो है फर्स्ट फेज में कंडक्ट करवाया जाता है, ठीक है। दूसरे सेकंड फेज में क्या होता है, डेटा जो होता है वो किसके ऊपर होता है, पॉपुलेशन के ऊपर होता है, एजुकेशन के ऊपर होता है, रिलीजन के ऊपर होता है, इकोनॉमिक एक्टिविटी के ऊपर होता है, शेड्यूल्ड कास्ट्स और शेड्यूल्ड ट्राइब्स के ऊपर होता है। ये तो jkssb वाले डालते हैं कि क्या एस टी और एस टी उसमें इंक्लूड होता है, बिल्कुल जो इसमें census है उसमें एस सी और एस टी होता है, इंक्लूड होता है, ठीक है ना। लैंग्वेज हो गई, लिटरेसी हो गई, माइग्रेशन भी इसमें इंक्लूड होती है, फर्टिलिटी भी इंक्लूड होती है, ये सब कलेक्ट किया जाता है किसमें, इस census में, ठीक है ना। I hope आपको census के फैक्ट्स और census की डेफिनेशन और census की समझ जो है ना वो अब आ ही चुकी होगी, ठीक है ना। हाँ, कंप्लीट आपको census के बारे में बताया, बट आपने अब क्या करना है, अगर आपको यहाँ तक पता चल गया तो अब मतलब ये तो एक टॉपिक था, ठीक है, जिसके पर हमने क्या किया है, डिस्कस किया। अब आपको एम सी क्यूज़ भी इसके मिलेंगे यहाँ पर, ठीक है ना, एम सी क्यूज़ लाऊंगा मैं, ठीक है, तो वो आप ही आपको प्रैक्टिस करना है यहाँ पर, खुद भी करना है और यहाँ से भी करना है, ठीक है। सो अभी तक तो हमारे पास यही थी एक अब मतलब इसमें census को लेकर वीडियो, ठीक है ना, इतनी ही थी, ठीक है ना। सो चलिए अब इस इसे लास्ट स्लाइड के साथ अपनी इस वीडियो को हम करते हैं यहीं पर स्टॉप, ठीक है। तो चलिए, अगर वीडियो आपको लगी हो अच्छी तो जाते जाते कर दे इसको लाइक, ठीक है। चलिए, गुड बाय, टेक केयर।